ब्रष्ट अधिकारी बैठे हुए हैं अभी तलग 45 साल से आस्वासन देते हैं 40 अब की बार पूरी मुस्तेधी से आप देख रहे हो गई भी हैं पूरी मुस्तेधी के साथ किसान या बैठा हुआ है और किसी की aqत नहें वो किसान के हको दबा सके अगर कोई भी गाम में घुशने जाएगा तो गामों में हम भी तो आचार सहीता लगांगे ना किसानों के पास भी तो अधिकार हैं किसी को नहीं बढ़ने देंगे बोटन के लिए हम भी आचार सहीता काव के लगा के दिखा देंगे को आचार सहीता कैसी होती है देखिए हमारे अंदर एक धैरिया है और हम धैरिया के साथ 90 दिन से बैठे हुए है अभी बात गाय भेंश की है अगर हमारा 10 परसेंट हमारा अबादी नहीं चोटी गई तो हमारे यहां एक दो दिन में चूले भी होंगे चाकी भी होंगी खाना बनाएंगे और यहीं चार पाई भी होंगी और हम पूरी तरह से अथोर्टी को बंद करने का काम करेंगे देखिए इनसे हमारी क्याई दौर की वारता हुई है अभी किसान इनसे पूरी तरह संतुष्ट नहीं है यह अपनी भासा में कुछ कहते हैं अगर वहां से हमारी कोई सकारात मतंत नहीं बनी अगर हमारे हक की बात नहीं कोई बात तो हम पूरी तरह से अस्वर्टी को नहीं खुलने देंगे पिराधिकार किसानों के लिए बनाया गया है आज किसानों के पांस घर भी नहीं है देखिए आम आदमी से हमारी कोई उनको पीड़ा देने की हमारी कोई उस तरह की नीतिन नहीं है लेकिन आखिर हम क्या करें हमारी पीड़ा है हमारे घर चिनगे हमारे पास अपने घर के भी अधिकार नहीं है किसी को अपनी बेटी की साधी करनी है किसी को बच्चे की फीच देनी है आखिर हम क्या करें गाजीपुर में अंदरुन चल रहा था एक साथ से उसका अंदरुन खतम हो गया है करीब करीब उनकी बाते मान ले गई है आपकी बातों में जो है क्या किसान कम जो रहे कि हैं हाके । देखिए अलग-अलग मांग होती हैं। वह भी किसान की ही मांग है, ये भी किसान की मांग है, वहां किसान की जीत हुई है। अभी MSP पे कानून बनाना वहां भी बाकी है, वहां भी MSP पे कानून बनेगा और यहां भी अपना 10% भी लेंगे, अपना 64% भी लेंगे, अपनी आबादी भी छुटवाएंगे और नक्सा नीती को भी खतम करवा के ही ये वापिस जाएंगे किसाथ, एक पितिनी मंडल हमारा आठ लोगों का आज सुबह गया है, और लगबग चार बजे हमारे किसानों की वहां, हमारे ओद्यों की मंतिर सतीस महाना जी के साथ, हमारी आज हुआ वारता है अच्छा चुनाव आ रहे हैं 2022 में, वोट ही लेना है पार्टी को, अब की बात क्यों नहीं देखिये, वोट तो किसी ना किसी को देना ही होता है, बोट की बात हो, चुनाव की बात हो, या वो बेचुनाव की बात हो, अब किसान पूरी तरह से अपने हग के लिए निकल हमको तो अपना हग चाहिए हमसे आप पूछो कि आपको हग ना चाहिए है तो मैं बता दूँगा अपना हग लेके रहेंगे ये तो उनसे पूछो जी बोट का कुश्चन तो आप उनसे करो हां लोकल अब उनसे मिले थे आप तो हांग कैई बार उनसे हमने घेराओ भी करा है उनका आशवासन मिले है अभी तलक लेकिन किसान पूरी तरह से अड़े हुए हैं अब कि बार आशवासन नहीं जो भी हमारी मांग हैं उनको आप बोर्ड में पास करके और हमको कार्यार ले आदेश दो उससे पहले हम हटने वाली नहीं है अचार सहीता तो हम भी तो लगाने जानतें जी